हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो इस वीडियो में मैं बताना चाह रहा हूं कि आप किसी भी इमेज, चाहे वो JPG फॉर्मेट में हो चाहे वो PNG फॉर्मेट में हो, उसे आप कैसे डॉट ICO फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरे पास ऑलरेडी डॉट ICO यानी कि आइकन फॉर्मेट में कुछ इमेजेस हैं, जिससे कि मैं पिछले वीडियो में आपको बताया था कि इस आइकन को कैसे अप्लाई करें अपने कंप्यूटर डेस्कटॉप पे। तो इसे आप पिछले वीडियो का दूसरा भाग मान सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास कुछ इमेजेस हैं, ये पहला वाला डॉट JPG में है, दूसरा वाला डॉट PNG में है। तो इसकी मैं प्रॉपर्टीज़ में एक बार जाऊँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डॉट JPG फॉर्मेट का इमेज है और इसकी भी प्रॉपर्टीज़ में जाऊँगा तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये तो पहले से ही डॉट ICO फॉर्मेट में है। मैं बस यही बताना चाह रहा हूँ कि आप किसी भी इमेज को आप सेलेक्ट करके उसे आप आइकन में तब्दील कर सकते हैं, बदल सकते हैं और उसे आप अप्लाई कर सकते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन, कंप्यूटर के डेस्कटॉप पे। जैसे कि माई पीसी का आइकन आपको अगर चेंज करना है किसी इमेज से तो उसे आपको पहले आइकन में कन्वर्ट करना होगा, तभी जाके वो आइकन के तौर पे चेंज हो पाएगा। तो हमारे इमेज को आइकन में बदलने के लिए ये रहा हमारा वेब पेज। यहाँ पर हम इमेज को अपलोड करेंगे और उसे आइकन में कन्वर्ट कर लेंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाने के लिए इस वेबसाइट का URL यानी कि लिंक को मैं मैंने नोटपैड पे पेस्ट कर दिया है, नोटपैड पे लिख दिया है। हालांकि इसे मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। तो दोस्तों वेबसाइट पे जाते ही आपको ब्राउज पे क्लिक करके अपने इमेज को सेलेक्ट करना है और इमेज सेलेक्ट करते ही आपको अपलोड पे क्लिक करना है। आपके पास सक्सेसफुल अपलोड का एक मैसेज आएगा और इमेज नीचे डिस्प्ले होने लगेगा। अब आपको इस इमेज के एरिया को सेलेक्ट करना है अपने कर्सर को ड्रैग करके, जैसे कि मैं कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे। तो ये स्क्वायर फॉर्मेट में है, हालांकि क्योंकि सारे आइकन्स जो होते हैं ज़्यादातर स्क्वायर ही फॉर्मेट में होते हैं। तो यहाँ पे आपको बाय डिफ़ॉल्ट ये स्क्वायर फॉर्मेट में ही मिलेगा, ये आपकी सुविधा के लिए किया गया है। तो यहाँ पे मैंने एरिया सेलेक्ट कर लिया है पिक्चर का। अब मैं इसे नीचे स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट रेडियो बटन जो है आइकन फॉर विंडोज़ पे सेलेक्टेड है। आप दूसरे तरह का भी आइकन जनरेट कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। तो काफ़ी सारे ऑप्शंस है यहाँ पे। तो मैं विंडोज़ के लिए आइकन जनरेट कर रहा हूँ। तो अब यहाँ पे मैं कन्वर्ट ICO पे क्लिक किया। यहाँ पे जैसे ही वो कन्वर्ट हो जाता है यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन आ जाता है। डाउनलोड पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको इसके सेव करने का ऑप्शन आ गया और अब ये डाउनलोड हो चुका है। तो यहाँ से मैं इसे ओपन करूँगा और इसके फोल्डर लोकेशन पे जाके ये रही मेरी आइकन, इसे मैं कट कर लेता हूँ यहाँ से और इसे मैं इस जगह पे पेस्ट कर दूँगा।
तो अब आप देख पा रहे हैं यही इमेज हमारे पास पहले था JPG में और अब हो गया है ये ICO फॉर्मेट में। तो अब आप इसे आप एज ए आइकन अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो आ, किसी भी आइकन को आप चेंज कर सकते हैं, जैसा कि मैं अभी दिखा रहा हूँ। हालांकि ये मैंने पिछले वीडियो में भी दिखाया था, बट यहाँ पे मैंने इसे कन्वर्ट किया है, एक एक इमेज को मैंने कन्वर्ट किया है आइकन फॉर्मेट में, तो वो मैं दिखा रहा हूँ कि वो चेंज होता है या नहीं। क्योंकि आप सिंपल इमेज को अगर सेलेक्ट करके करेंगे तो वो चेंज नहीं होगा, आइकन आपका अप्लाई नहीं होगा। तो ये मैंने आइकन सेलेक्ट किया था, आइकन कन्वर्ट करके जो मैंने अभी डाउनलोड किया था वो आइकन पहला वाला आइकन है। तो यहाँ से मैंने ड्रॉप डाउन से सारे आइकन को इनेबल कर लिया है, बट जो भी आइकन फॉर्मेट में है वही आपके आइकन पे एप्लीकेबल होगा। तो मैंने जो अभी मैंने डाउनलोड किया था उस इमेज को मैंने सेलेक्ट कर लिया है और अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे इमेज आने लगा है। इसे मैं अप्लाई कर करूँगा और अप्लाई करते ही ये आइकन यहाँ पे जो आप देख रहे हैं left hand side top corner पे जो आइकन है वो चेंज हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं जो इमेज फॉर्मेट में जो एक, एक कंप्यूटर का जो पिक्चर था उसे मैंने आइकन में कन्वर्ट किया और फिर जाके वो एप्लीकेबल हुआ एज ए आइकन, तब जाके मैं उसे रिप्लेस कर पा रहा हूँ। तो इसी तरह से आप किसी भी इमेज को आइकन में बदल सकते हैं। आप उस वेबसाइट पे जाइए, आप अपना इमेज अपलोड कीजिए और किसी भी इमेज को आप आइकन में बदल दीजिए। अब जैसे कि आप यहाँ ये इमेज देख रहे हैं, तो मैं एक बार आपको फिर से यही चीज़ करके दिखाने जा रहा हूँ। फिर से मैं इस वेबसाइट पे जाऊँगा, फिर से मैं अपलोड करूँगा, मीन्स ब्राउज़ करूँगा पहले, और फिर इस इमेज को सेलेक्ट करके अपलोड करूँगा। अब ये इमेज सक्सेसफुली अपलोड हो गया है। और एरिया, आपको एरिया सेलेक्ट करना होगा, एरिया आप सेलेक्ट करना ना भूलें। यहाँ पे मैंने एरिया सेलेक्ट कर लिया है, हालांकि ये परफेक्ट स्क्वायर इमेज नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने सेलेक्ट कर लिया है एरिया जो मुझे चाहिए। और फिर से मैं सेम नीचे जाऊंगा, ऑलरेडी यहाँ सेलेक्टेड है, कन्वर्ट ICO, और अब यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ गया। अब मैं यहाँ पे क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर से ये इमेज डाउनलोड हो गया है। मैं इसके फोल्डर लोकेशन पे जाके इसे यहाँ से कट कर लेता हूँ और इसे मैं इस जगह पे पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो इमेज हमारे पास पहले से बना हुआ था डॉट PNG में, अब वो डॉट ICO में हो गया है। तो ICO फॉर्मेट यहाँ पे आ चुका है और अब आप इसे अप्लाई कर सकते हैं कंप्यूटर आइकन के तौर पे।
यहाँ पे मैं फिर से इस आइकन को सेलेक्ट करूँगा जो, जो अभी अभी मैंने डाउनलोड किया था, और यहाँ पे ओके दबाते ही यहाँ देखिए इस, इस विंडो के अंदर ये चेंज हो गया। अब इसे मैं अप्लाई करूँगा, अप्लाई करते ही हमारे डेस्कटॉप पे ये चेंज हो जाएगा। तो अप्लाई किया मैंने और ये चेंज हो गया। तो इसी तरह से आप किसी भी इमेज को कन्वर्ट कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यहाँ पे आप देख सक रहे हैं ये यूनिवर्सली ग्लोबली चेंज हो गया है। मीन्स जहाँ भी सिस्टम में इस, इसके रिलेटेड आइकन जो डिस्प्ले होता होगा माई पीसी का या दिस पीसी का, वहाँ वहाँ पे ये चेंज हो गया है। तो मैंने ये डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट कर दिया है क्योंकि मुझे अभी ये चाहिए नहीं। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और हेल्पफुल लगा होगा। हालांकि इसका इंग्लिश वाला वर्जन मैंने इसके पहले अपलोड कर दिया है। तो ये देख रहे हैं, ये, ये डॉट आइकन फॉर्मेट है, ये मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ बस। तो इसी तरह से आप किसी भी इमेज को कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक बार ये वाली आइकन को सेलेक्ट करके दिखाना चाह रहा हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग आइकन लगा ये मेरे को, क्योंकि काफ़ी इमेज जो है काफ़ी अच्छा दिख रहा है, मीन्स काफ़ी यूनिक आइकन होगा ये। तो इसीलिए मैं आपको एक बार इसको सेलेक्ट करके दिखाना चाह रहा हूँ। तो यहाँ से मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया और ओके देन अप्लाई करूँगा अब मैं इसे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आइकन चेंज हो गया और ये काफ़ी यूनिक है। तो दिस पीसी में एंटर करने के लिए आपके कंप्यूटर पे ये आइकन रहेगा, जिसको जो कि आप अगर मान लीजिए कंप्यूटर के, के आइकन को चेंज किए हुए हैं तो कोई भी आपका आइकन देख के शायद इम्प्रेस हो जाए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को कुछ यूनिक चीज़ें ज़्यादा पसंद होती हैं। तो इसी तरह से आप किसी भी इमेज को आइकन बनाइए और कंप्यूटर के डिफ़ॉल्ट आइकन को उससे रिप्लेस करके उसे यूनिक बनाइए, ताकि आपके कंप्यूटर पे कुछ यूनिक चीज़ें हों। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो के बारे में क्विक नोटिफिकेशन मिल पाए। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।